omshanti, आप सबको स्वागत है। आज हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं आठ अक्टूबर के ईश्वर वरदान की। ब्राह्मण जीवन मिला तो खुशी का खजाना मिला, खुशी के वरदान मिले। और परमात्मा चाहते हैं कि ये सब कायम रहे, हम इसको खो ना दें। तो कहीं ना कहीं हम जब परमात्मा की बातों को मानते नहीं हैं तो हम इनको खो देते हैं, और जब हम परमात्मा की बातों पर फिर से चलना शुरू करते हैं तो फिर से ये खजाने फिर से बढ़ने शुरू होते हैं। पर बीच बीच में हम इनको खोते हैं, फिर पाते हैं, फिर गवाते हैं, फिर कमाते हैं। तो परमात्मा कहते हैं कि ब्राह्मण जीवन में खुशी के वरदान को सदा कायम रखने वाले महान आत्मा भवा। ब्राह्मण जीवन में खुशी ही जन्म सिद्ध अधिकार है। जैसे ही हमें पता चला हम कौन है, हम एक आत्मा है, हम एक पॉइंट ऑफ लाइट हैं, एक इन्फिनाइट एनर्जी हैं, हमारे अंदर खुशियाँ नहीं शुरू हुई, बिकॉज हम सब कुछ रिलेट कर रहे थे अपने physical presence, physical form, physical attainment से, जिसमें बहुत स्ट्रेस था। लेकिन जैसे हमने पता कि इन सारी चीज़ों से हमारा कुछ मतलब नहीं है, हमारा मतलब सिर्फ सोल कॉन्शियसनेस से है, द रियल सेल्फ। तो ये सारी चीज़ों का असर पड़ना कम हुआ, तो खुशी आनी शुरू हुई। तो सदा खुश रहना ही महानता है। जो इस खुशी के वरदान को कायम रखते हैं वही महान है। लेकिन जो इस वरदान को खो देते हैं, जो कि दुनियावी खुशी में, प्राप्तियों में ही खुशियाँ ढूंढना शुरू करते हैं, वो सदा फ्लक्चुएट करते हैं, सदा उनका मूड ऑफ रहता है, सदा ही वो औरों से कंपेयर, औरों से ईर्ष्या, और उससे नफरत करना और उससे बदला लेना, इन्हीं चीज़ों में व्यस्त रहते हैं और अपनी स्पिरिचुअल एनर्जी को खो देते हैं। तो इसलिए मैं कौन? आत्मा। आप कौन? आत्मा। इस चीज़ की प्रैक्टिस करना, इसको मजबूत करना बहुत ज़रूरी है, ताकि हम आत्मा समझ करके आत्मा होने की खुशी में हम खुश रहें, परमात्मा के बच्चे होने की खुशी में खुश रहें, ना कि शरीर समझ करके शरीर की प्राप्तियों की और प्राप्तियों को पाने की खुशी में खुश रहें, जो कि अल्पकाल की है। तो खुशी को कभी खोना नहीं, क्योंकि अगर हम उस तरफ की दुनिया में चले जाएं, शरीर समझने की दुनिया में चले जाएं अपने आप को, तो शरीर की प्राप्तियाँ, शरीर के कंपैरिजन, कंपटीशन में चले जाएं, तो फिर खुशी एक सेकंड में गायब। समस्या तो आएगी और जाएगी, लेकिन खुशी नहीं जाए, क्योंकि समस्या पर स्थिति है। बोलते ना, परिस्थिति आई, पर स्थिति दूसरे के तरफ से आई हुई है। परिस्थिति मतलब पर की तरफ से आई हुई, किसी और ने कुछ गड़बड़ करी, कुछ गलत किया, कुछ आपको रोकने की कोशिश करी और वो परिस्थिति होगी, तो वो दूसरे की तरफ से आई, इसलिए आपकी कभी खुशी नहीं जाए। वह तो आएगी और फिर जाएगी। खुशी अपनी चीज़ है, अपनी चीज़ को सदा साथ रखते हैं, इसलिए चाहे शरीर भी चला जाए लेकिन खुशी नहीं जाए। खुशी से शरीर भी जाएगा तो बढ़िया और नया मिलेगा। अगर आप खुशी खुशी होकर के शरीर छोड़ोगे तो अगला जन्म में आपको शरीर भी अच्छा मिलेगा और आपको अच्छे संस्कार, खुश रहने वाले माता पिता भी अगले जन्म में मिलेंगे। लेकिन अगर आप दुखी दुखी शरीर छोड़ोगे तो अगले जन्म के माता पिता भी दुखी दुखी मिलेंगे, दुखी होने वाले, हर चीज़ में परेशान होने वाले, और फिर शरीर भी वैसा मिलेगा उनके द्वारा, क्योंकि उनके जीन्स वैसे होंगे, उनके वाइब्रेशंस वैसे होंगे, तो शरीर भी वैसा देंगे आपको। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन खुशी ना जाए।
तो इस चीज़ की प्रैक्टिस हम brahmakumaris में हर दिन करने की कोशिश करते हैं, लेकिन इसलिए कुछ नियम हैं। अगर वो नियम फॉलो करें अमृत वेला से लेकर के, तब जाके वो खुशी बरकरार रहेगी, नहीं तो सिर्फ कहने से खुशी बरकरार नहीं रहती है। ये नियम क्या है ये आप आकर के सीख सकते हैं और उनको कैसे प्रैक्टिस करना है वो भी brahmakumaris में सिखाया जाता है। omshanti इसके साथ।